हेलो एवरीवन, मैं मंजू और आज मैं फिर एक छोटी सी वीडियो लेकर आई हूँ। तो फ्रेंड्स, घर को सजाना हम सबको पसंद है। मुझे भी बहुत अपना घर सजा के रखना, घर को ऑर्गेनाइज करके रखना मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। लेकिन मुझे अपने हाथों से बनी चीज़ों से सजा के रखना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसलिए मैं कुछ ना कुछ बनाती रहती हूँ और कुछ ना कुछ नया सीखती भी रहती हूँ। तो उसी क्रम में मैंने ये एक फ्लावर बनाना सीखा था, पफ स्टिच फ्लावर है ये क्रोशिया से। तो उसी का वीडियो मैंने सोचा कि आज शेयर करूं, क्योंकि ये फ्लावर बहुत जल्दी बनता है और बहुत थोड़े से ऊन में बन जाता है। इसे बनाने के लिए हमें ऊन भी कोई ऐसा नहीं है कि कुछ स्पेशल चाहिए, सिक्स प्लाई, फोर प्लाई, कैसा भी ऊन हो उससे हम ये बना सकते हैं। तो इसलिए फ्लावर से मैंने जोड़ के मैंने कर्टन बैंड बनाया है अपने कर्टन को बांधने के लिए। तो उसी का ही वीडियो मैंने सोचा कि आज मैं शेयर करूं, जिससे कि आपको भी कुछ अगर आइडिया मिले तो आप ट्राई कर सकें। तो ये फ्लावर बनाना फ्रेंड्स बहुत इजी है और इसे हम एक कलर के ऊन से या दो कलर के ऊन से, किसी भी कैसे भी कलर के ऊन से बना सकते हैं, मल्टी कलर से भी बना सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है ये बनने के बाद। और इसे बीच में जैसे मैंने तो इसमें स्टोन लगा दिया है, अगर स्टोन ना हो तो ऐसे भी हम ना भी लगाएं तो ये अच्छा लगता है। और इसी फ्लावर से मैंने अपना फ्रीज़ का हैंडल का मेकओवर किया था, उसका वीडियो भी मैंने शेयर किया था कुछ दिनों पहले। तो उसमें भी इसको इसी तरह के फ्लावर से मैंने इसको डेकोरेट किया था, जो अभी भी मैं यूज़ करती हूँ, बहुत अच्छा लगता है। तो आप इसे ट्राई करें। और ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जितना मुझे आता है या मैं जो भी सीखती हूँ, अभी भी मैं सीखती ही हूँ, कहीं से भी मुझे कुछ पता चलता है या कहीं से कुछ मुझे समझ में आता है तो मैं ट्राई करती हूँ खुद से। तो उसी तरीके से जैसे मैं ट्राई करती हूँ, सीखती हूँ, तो मैं कोशिश करती हूँ कि वैसे ही मैं बताऊँ और इसका मैं वीडियो आप सबके साथ शेयर करूँ, जिससे अगर आपको भी कुछ आइडिया मिले और या आपको भी कुछ हेल्प हो तो आप इससे ट्राई कर सकें। तो इस फ्लावर से हम बहुत कुछ बना सकते हैं। मैंने तो कर्टन बैंड बनाया है, अगर चाहें तो हम इसे अपने बच्चों के ड्रेस में भी लगा सकते हैं, टेबल क्लॉथ है प्लेन उसमें भी इसको लगा सकते हैं, कहीं भी इसको हम यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा लगता है, अलग ही इसका एक लुक आता है। तो इस तरह के से मैंने देखिए, मैंने तो अपना कर्टन बैंड बनाया है और जिसे मैं अपने कर्टन को मैं बांध के रखती हूँ। तो ये देखिए मेरा कर्टन बैंड कैसा लगा, मुझे तो अच्छा लगता है। और ये छोटी-छोटी चीज़ों से मैं अपने घर को सजाती रहती हूँ। तो आई होप आपको भी अच्छा लगा हो। नेक्स्ट फिर कुछ और लेके आऊँगी, तब तक के लिए बाय बाय।